प्यारे विद्यार्थियों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से नई एजुकेशनल वीडियो में। तो दोस्तों, जिन विद्यार्थियों ने अभी अभी ट्वेल्थ पास किया है 2021 में, चाहे वो आर्ट्स से हो, साइंस से हो या फिर कॉमर्स से, तो दोस्तों उनके लिए जो है ग्रेजुएशन के फ़र्स्ट ईयर के एडमिशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, चाहे बीए हो, Bsc हो या फिर हो Bcom, 2021 में जो छात्र ग्रेजुएशन करने के इच्छुक है तो उनकी ग्रेजुएशन के फ़र्स्ट ईयर के फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं। कब से कब तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे, प्राइवेट फॉर्म भरना चाहिए या फिर रेगुलर भरना चाहिए। साथ ही साथ जो छात्र बीएसटीसी कर रहे हैं, जिन्होंने बीएसटीसी का जो है एग्जाम फॉर्म अप्लाई किया है, तो वो छात्र प्राइवेट या रेगुलर किस प्रकार से भर भरना चाहते हैं। अगर वो ग्रेजुएशन करने के इच्छुक है, साथ में बीएसटीसी के साथ साथ ग्रेजुएशन भी करना चाहता है, तो उनके लिए किस प्रकार का प्रोसेस रहने वाला है। जिन छात्रों ने बीएसटीसी का एग्जाम का फॉर्म भरा है वो भी इस वीडियो को एंड तक वॉच करें, ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है। तो दोस्तों without wasting time let's start the video. पहला यहाँ पे देखिए, सबसे पहला जो क्वेश्चन विद्यार्थियों के मन में है, कब से कब तक आपके फॉर्म अप्लाई होंगे। तो दोस्तों फ़र्स्ट ईयर के जो आपके एडमिशन फॉर्म है, ठीक है ना, 18 अगस्त से ऑलरेडी आपके स्टार्ट हो चुके हैं। तो जिनको नहीं मालूम है वो देख लीजिए, 18 अगस्त से 31 अगस्त तक, अगर ये डेट आगे नहीं बढ़ी, एडमिशन फॉर्म अप्लाई करने की डेट आगे नहीं बढ़ी, तो यही आपकी आखिरी डेट रहेगी। 31 अगस्त तक आपके फॉर्म अप्लाई होंगे। तो देखिए दोस्तों, 18 अगस्त से 31 अगस्त के बीच आपके ऑलरेडी फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। जो छात्र एडमिशन लेना चाहते हैं, इच्छुक है ग्रेजुएशन करने का, प्राइवेट या रेगुलर, वो भी मैं वीडियो में बताने वाला हूँ कि किस प्रकार के फॉर्म किन छात्रों को प्राइवेट बनना चाहिए और किन छात्रों को रेगुलर बनना चाहिए। वही बात करें छः सितंबर को, ठीक है ना, छः सितंबर को आपकी मेरिट लिस्ट भी बनकर तैयार हो जाएगी, ठीक है ना। इकतीस अगस्त लास्ट डेट है फॉर्म अप्लाई करने की, 6 सितंबर को आपकी मेरिट लिस्ट भी आ जाएगी। तो दोस्तों ये डाउट आपका खत्म हो गया होगा, कब से कब तक आपके फॉर्म अप्लाई होंगे। अब बात करते हैं डॉक्यूमेंट के बारे में। तो देखिए दोस्तों, डॉक्यूमेंट आप नोट कर सकते हैं। सबसे पहले जो चाहिए वो है जाति प्रमाण पत्र, ठीक है ना। जाति प्रमाण पत्र आपको बनाना होना आवश्यक है। अगर आपने अभी तक नहीं बनाया तो जल्दी से ई मित्र पर जाकर आप जाति प्रमाण पत्र बना सकते हैं। इसके अलावा जो मूल प्रमाण पत्र है ये भी जरूरी है आपके जो है क्या फ़र्स्ट ईयर का फॉर्म अप्लाई करने के लिए। इसके अलावा दोस्तों टेंथ की, ठीक है ना, टेंथ की मार्कशीट, इसके अलावा ट्वेल्थ की जो अभी अभी आपने पास आउट की है उसकी जो है आपकी प्रमोटेड जो मार्कशीट है वो भी आपकी यहाँ पे ज़रूरी है। तो टेंथ और ट्वेल्थ दोनों की आपको आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए। इसके अलावा दोस्तों टीसी और सीसी, जो ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट है टीसी वो आप विद्यालय से प्राप्त कर सकते हैं, और सीसी जो कैरेक्टर सर्टिफिकेट है, चरित्र प्रमाण पत्र है, उसको भी आप जो है विद्यालय से प्राप्त कर सकते हैं। ये डॉक्यूमेंट आपके लिए ज़रूरी है। इसके अलावा आप एक एस एस ओ I D भी बना सकते हैं, ठीक है ना, चाहे वो आधार कार्ड हो या फिर कोई दूसरा हो। आप ई मित्र पर जाकर, ठीक है ना, ई मित्र पर जाकर और बेहतरीन तरीके से पता कर सकते हैं। अपने नज़दीकी ई मित्र से आप पूछ सकते हैं कि और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके जो है फ़र्स्ट ईयर के फॉर्म अप्लाई करने के लगेंगे। जो महत्वपूर्ण थे वो मैंने बता दिए हैं। अब बात करते हैं दोस्तों प्राइवेट फॉर्म भरना चाहिए या फिर रेगुलर भरना चाहिए, ठीक है ना। ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण है, वीडियो को एंड तक वॉच करें, प्राइवेट या रेगुलर। अब देखिए दोस्तों प्राइवेट आप फॉर्म कब अप्लाई करेंगे। देखिए प्राइवेट में भी आपको जो है ग्रेजुएशन की डिग्री प्राप्त होगी आगे चल के, और रेगुलर अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो उसके लिए भी आपको जो है ग्रेजुएशन की डिग्री प्राप्त होगी। दोनों में ज़्यादा कोई डिफरेंस है नहीं है, स्टूडेंट इसीलिए कंफ्यूज हो जाते हैं। प्राइवेट स्टूडेंट कौन कौन से होते हैं? देखिए, जो साथ में अपनी ग्रेजुएशन भी करना चाहते हैं, इसके अलावा जो है या तो वो कोई दूसरा कोर्स करना चाहेंगे, ठीक है ना, या तो वो कोई दूसरा कोर्स करना चाहेंगे या फिर कोई साथ में कोई जॉब करना चाहेंगे, तभी वो प्राइवेट फॉर्म अप्लाई करेंगे, ठीक है ना, वरना वो रेगुलर भी कर लेंगे। अब रेगुलर फॉर्म क्यों भरे? अगर आप साथ में कोई दूसरा कोर्स नहीं कर रहे, ठीक है ना, आपको केवल अपनी ग्रेजुएशन करनी है, फर्स्ट ईयर का फॉर्म अप्लाई करना है, कोई दूसरा कोर्स आप नहीं कर रहे, साथ में कोई दूसरी जॉब भी आप नहीं कर रहे, तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा आप रेगुलर फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप साथ में प्राइवेट कोई जॉब करना चाहेंगे दूसरी, या फिर कोई दूसरा कोर्स करना चाहेंगे तो आप प्राइवेट ही फॉर्म भर सकते हैं, क्योंकि इसके अलावा आपको रेगुलर के अंदर कॉलेज जाना होता है तो आप दूसरा काम नहीं कर सकते। अब दोस्तों बीएसटीसी के जो छात्र जिन्होंने जो है फॉर्म अप्लाई किया, ठीक है ना, बीएसटीसी 2021 के जो छात्र फॉर्म अप्लाई किया है उन्होंने, अगर वो बीएसटीसी के साथ साथ ग्रेजुएशन भी करना चाहते हैं तो उनको जो है प्राइवेट फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, ठीक है ना, प्राइवेट उनको फॉर्म अप्लाई करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों अगर बीएसटीसी में मान लीजिए आपका नंबर आ जाता है, ठीक है ना, आगे रिजल्ट में अगर आपका नाम आ जाता है तो आपको दो साल की जो बीएसटीसी है, बीएसटीसी आपको मालूम है दो साल की होती है और ये दोस्तों रेगुलर होती है, ठीक है ना, ये आपके रेगुलर होती है, इसे आप प्राइवेट नहीं कर सकते हैं। तो अगर आप बीएसटीसी के साथ साथ ग्रेजुएशन भी करते हैं तो दोस्तों ग्रेजुएशन आपको प्राइवेट करनी पड़ेगी। जो आपकी तीन साल की ग्रेजुएशन होती है उसे आपको जो है प्राइवेट ही करना पड़ेगा अगर साथ में आप बीएसटीसी करना चाहते हैं। लेकिन जो छात्र केवल बीएसटीसी करना चाहते हैं, केवल बीएसटीसी करना चाहते हैं, उनके लिए तो ग्रेजुएशन का कोई मैटर नहीं है, वो तो ग्रेजुएशन करेंगे नहीं। लेकिन जो छात्र केवल ग्रेजुएशन करना चाहते हैं उनके लिए भी बीएसटीसी से कोई रिलेटेड नहीं। लेकिन जो छात्र दोनों करना चाहते हैं कि मैं बीएसटीसी भी करना चाहता हूं और मैं ग्रेजुएशन भी करना चाहता हूं, तो देखिए अगर आपके बीएसटीसी में नंबर आ जाता है, सिलेक्शन हो जाता है, तो आपको बीएसटीसी, ठीक है ना, बीएसटीसी रेगुलर करनी पड़ेगी, वो आपकी रेगुलर होती है। और जो ग्रेजुएशन है आपकी तीन साल की, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर, वो आपको प्राइवेट फॉर्म अप्लाई करने पड़ेंगे, ठीक है ना, आप इसे रेगुलर नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आप केवल ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो आप रेगुलर भी कर सकते हैं, साथ में कोई कोर्स करना चाहते हैं, कोई दूसरी जॉब की तैयारी करना चाहते हैं तो दोस्तों आप फिर भी प्राइवेट ही फॉर्म अप्लाई करेंगे। ऐसा मेरा खुद का एक्सपीरियंस है आपको। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। मैंने इस वीडियो में आपको बता दिया है कि फर्स्ट ईयर के फॉर्म अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट क्या है, कब से फॉर्म स्टार्ट हुआ है, बीए, बीएससी, बीकॉम तीनों फैकल्टी से या किसी अदर फैकल्टी से आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो फर्स्ट ईयर के फॉर्म ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। लास्ट डेट निकलने से पहले आप अपने फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक डॉक्यूमेंट नहीं बनाया, ठीक है ना, अभी तक आपने डॉक्यूमेंट नहीं बनाया तो जल्दी से डॉक्यूमेंट भी बना सकते हैं। और कौन कौन से डॉक्यूमेंट है मैंने वो भी बता दिए। प्राइवेट या रेगुलर कौन सा फॉर्म आपको अप्लाई करना चाहिए, बीएसटीसी के छात्र किस प्रकार से अपनी ग्रेजुएशन पूरी करना चाहते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपके सारे डाउट जो है क्लियर हो जाएंगे। अगर आपके मन में कोई डाउट फिर भी रह गया है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और दोस्तों ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियोस, ठीक है ना, बीएसटीसी की जब काउंसलिंग होगी, कट ऑफ निकलेगी, एग्जाम का रिजल्ट जब आएगा, वो सारी महत्वपूर्ण आपको न्यूज़ जो है इस चैनल पर देखने को मिलेंगी। तो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को।